साथियों आपका पहला सवाल है, कौन से रिशी श्री राम के समक्ष ब्रहमलोग से सिधारे थे? आपका ओप्षन है A. शर्भन B. लोमस C. अगस्ट्य D. दुर्वासा आपका सही ओप्षन है A. शर्भन सवाल नंबर दो है, किस प्रकार के विवा में वधु का मूल्य लिया जाता है? आपका ओप्षन है A. दैत्य विवा B. ब्रहमा विवा C. असुर विवा D. गंधर विवा आपका सही ओप्षन है C. असुर विवा सवाल नंबर तीन है भगवान गडेश के कितने पुत्र दे? आपका ओप्षन है A. चार पुत्र B. दो पुत्र C. तीन पुत्र D. एक पुत्र आपका सही ओप्षन है B. दो पुत्र सवाल नंबर चार है सूर्य नमस्कार में कितने आसन होते हैं? आपका ओप्षन है A. बारह आसन B. दस आसन C. ताठ आसन D. चौदह आसन आपका सही ओप्षन है A. बारह आसन सवाल नंबर पाँच है रामचरित्रमानस में रामशब्ध कुल कितने बार आया है? आपका ओप्षन है A. एक हजार बार B. पात सो बार C. एक हजार चार सो तैतालीस बार D. एक हजार दो सो तैतालीस बार आपका सही ओप्षन है C. एक हजार चार सो तैतालीस बार सवाल नंबर छे है भगवान शिव की बहन का क्या नाम था आपका आप्षन है A. असावरी B. सालिय C. लक्ष्मी D. दुर्गा आपका सही आप्षन है A. असावरी सवाल नंबर साथ है वानर वीर अंगत किसके अंच से जन्मे थे आपका आप्षन है A. अग्णी B. ब्रिहस्पती C. वरूम D. विश्वकर्मा आपका सही आप्षन है B. ब्रिहस्पती C. सवाल नंबर आठ है शंबू का वद किसने किया था आपका आप्षन है A. लक्ष्मन B. विश्वामित्र C. श्री राम D. श्री कृष्ण आपका सही आप्षन है C. श्री राम